देश में आज से नए उपभोक्ता कानून के प्रावधान लागू, फर्जी विज्ञापनों पर सजा का प्रावधान। राज्य में आज से शुरू हुई गोधन न्याय योजना, मुख्यमंत्री ने सांकेतिक रूप से गोबर खरीद कर किया शुभारंभ। कोरोना संक्रमण के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए राज्य के अधिकतर हिस्सों में एक बार फिर से लॉकडाउन की तैयारी। और प्रदेश में हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है लोक पर्व हरेली। ग्रामीण इलाकों में खेती किसानी के उपकरणों की की गई पूजा अर्चना। नमस्कार, आप देख रहे हैं दूरदर्शन समाचार। मैं हूँ अनुराधा दुबे और अब समाचार विस्तार से। देश में नए उपभोक्ता संरक्षण कानून 2019 के प्रावधान आज से प्रभावी हो गए हैं। इस कानून के तहत अब उपभोक्ता किसी भी उपभोक्ता अदालत में मामला दर्ज करा सकेगा। वहीं इस कानून में भ्रामक विज्ञापनों पर जुर्माना और जेल जैसे प्रावधान जोड़े गए हैं। केंद्रीय खाद्य और उपभोक्ता संरक्षण मंत्री रामविलास पासवान ने आज मीडिया से चर्चा करते हुए नए कानून के बारे में जानकारी दी। साथ ही उपभोक्ता मामलों की सचिव लीना नंदन ने बताया कि इस कानून के दायरे में ऑनलाइन कारोबार को भी लाया गया है।
ब्रॉडली ई कॉमर्स के बारे में uh, मैं ये बता दूँ that the way we have looked at it is कि ई कॉमर्स एंटिटीज दो टाइप की होती हैं। एक वो इन्वेंट्री एंटिटी जो अपने प्रोडक्ट्स बनाती है और ई कॉमर्स के माध्यम से सेल करती है, और दूसरी होती है market place e commerce entity जो एग्रीगेटर की तरह कई डिफरेंट प्रोडक्ट्स को कई डिफरेंट सेलर्स उनके पास लाते हैं and they put it on the e commerce platform. तो हमारे ई कॉमर्स रूल्स में what we have visualised is कि क्या क्या डिटेल्स ई कॉमर्स एंटिटी के होने चाहिए, सेलर्स के होने चाहिए, कंज्यूमर रिड्रेसल के लिए क्या मैंडेटरी वहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल्स होंगे, टिकट नंबर वो टाइम से देंगे, उन सब का सेलर्स के साथ एक क्लियर कट अग्रीमेंट होगा so that the e commerce entity also takes responsibility for the consumer's problem, because the consumer is ultimately using that platform, is making a payment on that gateway against the goods which were displayed on that platform. So what are the responsibilities जो ई कॉमर्स एंटिटी की होंगी vis-a-vis the seller and the manufacturer? All these things should be properly tied up because of with structured agreements. So these are the things which we have already, uh, envisaged and provided for in the rules.
गौरतलब है कि ये नया कानून उपभोक्ता संरक्षण कानून 1986 का स्थान लेगा। इसके तहत उपभोक्ता अदालतों के साथ-साथ एक केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण सीसीपीए के गठन का भी प्रावधान है। लोक महापर्व हरेली के अवसर पर राज्य में आज से गोधन न्याय योजना शुरू की, शुरू की गई। रायपुर स्थित अपने निवास स्थान से मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सांकेतिक रूप से गोबर खरीदकर इस योजना का शुभारंभ किया। माना जा रहा है कि देश में इस तरह की ये पहली योजना है। इस योजना के तहत सरकार पशुपालकों से दो रुपए प्रति किलो की दर से गोबर खरीदेगी और फिर उससे जैविक खाद तैयार किया जाएगा। ये योजना गौठानों के माध्यम से संचालित होगी। इसका उद्देश्य पशुपालन को आजीविका के साधन से जोड़ने और भूमि की उर्वरा शक्ति में बढ़ोतरी करना है। वहीं लोक पर्व हरेली के त्योहार को मनाने के लिए आज मुख्यमंत्री निवास के एक हिस्से को ग्रामीण परिवेश का स्वरूप दिया गया, जहां गौठान बनाकर खेती किसानी के उपकरणों से इसे सजाया गया। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कृषि उपकरणों की पूजा अर्चना की, साथ ही वे गेड़ी पर चढ़े और भौरा चलाने का आनंद भी लिया। इसके बाद श्री बघेल अन्य मंत्रियों के साथ पारंपरिक रईचूली झूले पर सवार हुए। गोधन न्याय योजना के शुभारंभ कार्यक्रम में कृषि मंत्री रविंद्र चौबे और नगरीय प्रशासन मंत्री डॉक्टर शिव कुमार डहरिया सहित कई अन्य मंत्री, जनप्रतिनिधि तथा वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए छत्तीसगढ़ के अधिकांश हिस्सों में एक बार फिर से लॉकडाउन लगने जा रहा है। हालाँकि इस बार मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने लॉकडाउन लगाने का फैसला कलेक्टर्स पर छोड़ा है। मिली जानकारी के मुताबिक अधिकतर क्षेत्रों में जिला कलेक्टर्स ने लॉकडाउन का निर्णय ले लिया है। इसके तहत रायपुर, बलौदाबाजार और सरगुजा जिले में परसों 22 तारीख से लॉकडाउन लागू होगा। वहीं दुर्ग, कोरबा और बिलासपुर में 23 तारीख से लॉकडाउन जारी होगा। लॉकडाउन के दौरान लोगों की आम जरूरत की चीजों का ध्यान रखा जाएगा, जैसा कि पहले होता रहा है। इन जिलों में करीब एक हफ्ते का लॉकडाउन रहेगा। लॉकडाउन के दौरान पेट्रोल, डीजल, अनाज, सब्जी, दूध, फल और दवाई को छोड़कर बाकी सभी दुकानें बंद रहेंगी। रायपुर जिला कलेक्टर ने भी आदेश जारी कर परसों से रायपुर नगर निगम क्षेत्र और बिरगांव को पूरी तरह से सील करने का आदेश दिया है। कलेक्टर ने कहा है कि आदेश का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। इस दौरान घरों से निकलने पर पूरी तरह रोक रहेगी और केवल जरूरी काम के लिए परिवार का एक व्यक्ति ही बाहर जा सकेगा।
वहीं होटल और रेस्टोरेंट में संचालित बार को बंद करने की अवधि भी 2 अगस्त तक के लिए बढ़ा दी गई है। प्रदेश में कोरोना संक्रमण के सबसे अधिक 545 मामले रायपुर जिले में सक्रिय हैं। बीते 24 घंटों के दौरान प्रदेश में एक सौ उनसठ पॉजिटिव मामले सामने आए हैं, जबकि 117 मरीजों को स्वस्थ होने के बाद अस्पताल से डिस्चार्ज कर दिया गया। बीते 24 घंटों में रायपुर जिले से 36, सरगुजा से 26, बस्तर से 25 और कोरबा से 14 कोरोना संक्रमित नए मरीज मिले हैं। और अगर हम बात करें पूरे देश की तो बीते 24 घंटे के दौरान भारत में पहली बार चालीस हजार से अधिक कोरोना पॉजिटिव मरीज मिले हैं। 24 घंटों में छह सौ इक्यासी लोगों की जान गई है। इसी के साथ भारत में कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या ग्यारह लाख अठारह हजार तिरालीस के पार पहुंच गई है। वहीं देश में अब तक 7 लाख से अधिक मरीज कोरोना संक्रमण से ठीक हो चुके हैं। स्वस्थ होने वालों की दर बढ़ाकर बासठ दशमलव छह एक प्रतिशत हो गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार बीते 24 घंटों में बाईस हजार छह सौ चौंसठ मरीज स्वस्थ हुए हैं। छत्तीसगढ़ में काम कर रही दूसरे राज्यों की एजेंसियों को अब यहां के ही जीएसटी रजिस्टर्ड व्यापारियों से खरीदी करनी होगी। इस आशय के निर्देश मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने दिए हैं। साथ ही उन्होंने अधिकारियों को इसका पालन सुनिश्चित कराने को कहा है। बताया जाता है कि कोरोना संक्रमण काल और लॉकडाउन के दौरान राज्य की आर्थिक स्थिति के मद्देनजर ये फैसला लिया गया है। इसके अनुसार सरकार के सभी विभागों को उनके द्वारा खरीदी की जाने वाली सभी सामग्रियों के सीएसआईडीसी के माध्यम से दर निर्धारित करने और राज्य में जीएसटी पंजीकृत व्यापारियों से ही खरीदी करना अनिवार्य होगा। इस संबंध में एक आदेश पूर्व में भी जारी किया जा चुका है। बताया जाता है कि लोक निर्माण विभाग, विद्युत मंडल और कुछ अन्य विभागों द्वारा बड़े कार्यों के लिए राष्ट्रीय स्तर पर निविदाएं बुलाई जाती हैं। ऐसे में संभव है कि अन्य राज्यों के निर्माण एजेंसियों और प्रदायकों को इस तरह के कार्य मिल जाएं। इस स्थिति में भी यह सुनिश्चित करना होगा कि दूसरे राज्यों की एजेंसियां कार्य में इस्तेमाल की जाने वाली सामग्रियां राज्य के जीएसटी पंजीकृत व्यापारियों से ही खरीदेंगे। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने कहा है कि भारत के विविधतापूर्ण विचारों का पूरी दुनिया ने सम्मान किया है और यहाँ के विचारों में खुलापन है। श्री बघेल ने इस बात पर बल दिया कि विचारों में ये खुलापन बरकरार रहना चाहिए और असहमति को भी जगह मिलनी चाहिए। ये बात मुख्यमंत्री ने ओडिशा स्थित पुरी के गोवर्धन मठ में राजधर्म विषय पर आयोजित ऑनलाइन संगोष्ठी को संबोधित करते हुए कही। उन्होंने कहा कि पद पर बैठे हुए हर व्यक्ति को राजधर्म का पालन करना चाहिए और राजनीति के केंद्र में आम जनता का हित होना चाहिए। संतों और विशेषज्ञों की उपस्थिति में अपनी बात रखते हुए श्री बघेल ने राजतंत्र और लोकतंत्र का अंतर बताते हुए कहा कि दोनों ही व्यवस्थाओं में व्यक्ति महत्वपूर्ण है। राजनीति में ऐसी व्यवस्था हो कि हर व्यक्ति भयमुक्त हो और उनके लिए अच्छी बातों को ग्रहण करने की पर्याप्त जगह भी हो।
देश का माहौल ऐसा होना चाहिए कि लोगों को रोजगार मिले और वे बेहतर तरीके से रह सकें। स्वामी श्रीकर पात्री जी महाभाग के 113वें प्राकट्य महोत्सव के अवसर पर आयोजित तीन दिवसीय संगोष्ठी का आज से शुभारंभ हुआ। बीजापुर जिले में सुरक्षा बलों ने एक माओवादी और उसके सहयोगियों को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। मिली जानकारी के मुताबिक बंदेपारा छोटे करकेली क्षेत्र में माओवादियों ने एक वाहन में आग लगा दी। सूचना मिलते ही सुरक्षा बलों ने इलाके की घेराबंदी कर वारदात में शामिल एक माओवादी और उसके मददगारों को गिरफ्तार किया। इनमें महिला सहयोगी भी शामिल है। आरोपियों ने पुलिस की पूछताछ में इस वारदात में शामिल अन्य 25 माओवादियों और उनके सहयोगियों का नाम भी बताया है। पुलिस को उम्मीद है कि इन माओवादियों से संगठन के बारे में कई अहम जानकारियाँ मिल सकती हैं। पुलिस के अनुसार एक वाहन में सवार होकर कुछ व्यापारी बेदरे के साप्ताहिक बाजार जा रहे थे। इसी दौरान बंदेपारा छोटे करकेली क्षेत्र में माओवादियों ने व्यापारियों को वाहन से उतार दिया और फिर इस घटना को अंजाम दिया। कोरोना संकट की इस घड़ी को अवसर में तब्दील कर रही हैं राज्य में ग्रामीण क्षेत्र की महिलाएँ। राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन बिहान से जुड़ी स्व सहायता समूह की महिलाएँ इस वर्ष स्वदेशी को बढ़ावा देते हुए तरह तरह की राखियाँ बना रही हैं। दुर्ग जिले में महिलाओं को न केवल राखी बनाने का प्रशिक्षण दिया गया, बल्कि उन्हें राखी बनाने का सामान खरीदने के लिए आर्थिक मदद भी मुहैया कराई गई। इसका नतीजा ये हुआ कि महिलाओं ने रेशमी धागों, मोती, रुद्राक्ष और अक्षत के इस्तेमाल से आंचलिक रंग में रंगी हुई आकर्षक राखियाँ बनाई हैं। जनपद पंचायत पाटन में सांकरा आजीविका केंद्र और जनपद पंचायत धमधा के ग्राम पंचायत रौदा, मुरमुदा और पथरिया गाँव की महिलाएँ इस काम में जोर शोर से जुटी हुई हैं।
हमारी राखी का दाम पाँच रुपए से लेकर सौ रुपए तक के है और जो राखियाँ हैं वो देखिए मोतियों से बना है, स्टोन लगा है, किसी में मतलब गोल्डन मोती, सिल्वर ऐसा कुछ बनाए हैं हम लोग।
जी सर, पहले तो YP sir, ADO sir, BPM sir के मार्गदर्शन में हम लोग को कच्चा माल उपलब्ध करवाए। फिर हम लोग बैठक हुई, उसमें चर्चा किए कि अब राखी का त्यौहार आ रहा है तो फिर उसमें राखी बनाना चाहिए। तो स्वदेशी पहले बाहर से माल आता था तो उससे उसके बजाय हम लोग अपना स्वदेशी राखी बना रहे सर। सर आस पास से गाँव में हम लोग जो दुकानदार हैं उन लोग से बात किए तो बोले कि हाँ अब हम लोग बाहर से लेके आते थे पहले रायपुर से दुर्ग से, अब उसके बजाय हम अब आपके समूह से खरीदेंगे ऐसे करके बोले।
जिला पंचायत दुर्ग के मुख्य कार्यपालन अधिकारी सचिदानंद आलोक ने बताया कि महिलाओं द्वारा बनाई गई इन राखियों को रायपुर में बेचा जा रहा है, जिससे उनकी आमदनी में बढ़ोतरी होगी।
हमारे समूह की दीदियों ने, ये पाटन विकासखंड में भी हैं, धमधा में भी हैं और दुर्ग में भी हैं। इन दीदियों ने जो स्व सहायता समूह के सदस्य हैं के द्वारा आकर्षक राखियों का निर्माण किया गया है और इनकी राखियाँ बाईबैक स्कीम में हैं। इनको मटेरियल सप्लाई हुआ, इनको प्रशिक्षण दिया गया और इसके बाद इनके तैयार राखियाँ को रायपुर की संस्थाओं के द्वारा क्रय किया जा रहा है। प्रत्येक दीदियों, प्रत्येक जो दीदियों के द्वारा निर्मित जो राखियाँ हैं उसमें उनको पाँच से दस रुपए उनके राखी की कलात्मकता के ऊपर में उनको आय प्राप्त हो रही है। इस प्रकार अनुमानित ये पचास हजार से एक लाख के रुपए के बीच में इस सीजन में वो लोग आय अर्जित कर लेंगे।
स्व सहायता समूह की महिलाएँ समय की मांग को देखते हुए मास्क, सैनिटाइजर, हर्बल साबुन, ऑर्गेनिक साग सब्जी और कीटनाशक के साथ कई अन्य चीजों का उत्पादन भी बखूबी कर रही हैं। खेती किसानी से जुड़ा पर्व हरेली आज राज्य भर में उत्साह और उल्लास के साथ मनाया जा रहा है। खासतौर पर प्रदेश के ग्रामीण इलाकों में आज किसानों ने खेती किसानी से जुड़े औजारों की पूजा की। वहीं बच्चे और युवा गेड़ी चढ़कर हरेली की खुशियाँ मनाते नजर आए। पुरानी परंपरा के अनुसार आज के दिन सुरक्षा के लिए घरों के बाहर नीम की पत्तियाँ लगाई जाती हैं। ये पर्व हरेली अमावस्या के दिन होता है। इस मौके पर राज्यपाल अनुसुईया उइके ने प्रदेशवासियों को शुभकामनाएँ दी हैं। अपने संदेश में राज्यपाल ने कहा कि राज्य में इस त्योहार का विशेष महत्व है। वहीं मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने भी अपने संदेश में कहा है कि प्रदेश के गांव-गांव में हरेली का पर्व खुशियां लेकर आया है। उन्होंने आशा व्यक्त की है कि प्रदेशवासी लोक मूल्यों को सहेजते हुए एक नए विकसित छत्तीसगढ़ का सपना साकार करने में सहभागी होंगे। उधर हरियाली अमावस्या के दिन विश्व प्रसिद्ध बस्तर दशहरे के लिए आज पाठ यात्रा की रस्म निभाई गई। इस मौके पर जगदलपुर में आयोजित कार्यक्रम में दशहरा कमेटी के अध्यक्ष दीपक बैज सहित अन्य पदाधिकारी उपस्थित थे। पाठ यात्रा के बाद अब आगामी इकतीस अगस्त को डेरी गड़ाई की रस्म पूरी की जाएगी। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। देश में आज से नए उपभोक्ता कानून के प्रावधान लागू, फर्जी विज्ञापनों पर सजा का प्रावधान। राज्य में आज से शुरू हुई गोधन न्याय योजना, मुख्यमंत्री ने सांकेतिक रूप से गोबर खरीद कर किया शुभारंभ। कोरोना संक्रमण के बढ़ते हुए मामलों को देखते हुए राज्य के अधिकतर हिस्सों में एक बार फिर से लॉकडाउन की तैयारी।
प्रदेश में हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है लोक पर्व हरेली। ग्रामीण इलाकों में खेती किसानी के उपकरणों की की गई पूजा अर्चना। इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।